Hey guys, welcome to online exam. तो आज हम करेंगे जुलाई के करंट अफेयर सीरीज फर्स्ट। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा याद रखने की कोशिश करें। और अगर आपको वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगता है तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को पूरा एंड तक देखें, तभी आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, according to the report of CMFRI which state top the sea fish production. हाल ही में CMFRI द्वारा जो रिपोर्ट जारी की गई है उसमें भारत के किस राज्य ने मछली के उत्पादन में प्रथम स्थान पाया है? तो सही आंसर है तमिलनाडु। CMFRI का फुल फॉर्म आप लोगों से पूछ सकते हैं। तो CMFRI का फुल फॉर्म क्या है? Central marine fisheries research institute. और पूरे विश्व की अगर हम बात करें तो पूरे विश्व में मछली के उत्पादन में जो टॉप किया है वो किया है चाइना ने। ये है central marine fisheries research institute. और ये जो CMFRI है ये हर साल मछली के उत्पादन के ऊपर रिपोर्ट बनाती है। और ये है मैप में चाइना, जिसने पूरे विश्व में मछली के उत्पादन में टॉप किया है। और इसकी जो कैपिटल है वो भी आप लोगों से पूछी जा सकती है। तो कैपिटल क्या है? बीजिंग। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has launch Balram scheme. हाल ही में किस राज्य ने अपने राज्य में बलराम स्कीम को लागू किया है? तो सही आंसर है उड़ीसा। अब बात उड़ीसा की है तो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर के बारे में आपको पता होना चाहिए। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक और वहां के गवर्नर हैं गणेशी लाल। और ये आप देख सकते हैं उड़ीसा लॉन्च बलराम स्कीम, जिसके तहत 7 लाख भूमिहीन किसानों को लोन प्रोवाइड किया जाएगा ताकि उनकी मदद हो सके। और इसमें जो टोटल अमाउंट जो सरकार खर्च करेगी लैंडलेस फार्मर्स के ऊपर वो होगा 1040 करोड़ रुपए का, जो 7 लाख लैंडलेस जो फार्मर हैं उनकी मदद करेगा। ये हैं उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक और ये हैं वहां के गवर्नर गणेशी लाल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of the longest train run by Indian railway. हाल ही में इंडियन रेलवे द्वारा चलाई गई भारत की सबसे लंबी ट्रेन कौन सी है और उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है शीशनाग। ये आप देख सकते हैं भारत की सबसे लंबी ट्रेन है शीशनाग, जिसकी जो कुल लंबाई है 2.8 किलोमीटर है। ये ट्रेन नागपुर से कोरबा तक चली और ये एक मालगाड़ी है। मालगाड़ी आप समझते ही होंगे, जिसमें हम लोग सामान की आवाजाही करते हैं और सामान को लेके जाते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the first Indian to get podium place in the first edition of virtual race across America. हाल ही में वर्चुअल रेस अक्रॉस अमेरिका 2020 में किस भारतीय ने पोडियम प्लेस हासिल किया है पहली बार? तो सही आंसर होगा लेफ्टिनेंट कर्नल भरत पन्नू। ये हैं लेफ्टिनेंट कर्नल भरत पन्नू, जिन्होंने वर्चुअल रेस अक्रॉस अमेरिका 2020 में तीसरा स्थान पाया है। अब ये वर्चुअल रेस होता क्या है? इस वर्चुअल रेस में जो खिलाड़ी होता है उसको एक बंद कमरे में साइकिल चलानी होती है और जो साइकिल चलाता है वो एक वीडियो गेम की तरह होता है, जिसमें वो जितनी बार वो पैडल मारेगा वो उतनी ही दूरी तय करेगा और इसी के हिसाब से उन्हें रेस कंपटीशन में जज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच स्टेट और UTs launch a portal name LED. हाल ही में किस राज्य ने अपने राज्य में लेड पोर्टल शुरू किया है? तो सही आंसर होगा दिल्ली। अब लेड का जो फुल फॉर्म है आप लोगों से पूछ सकते हैं, तो लेड का फुल फॉर्म है learning through e resources made accessible for Delhi. तो इसके तहत दिल्ली में जितने भी बच्चे हैं जो कोविड नाइन्टीन के वजह से स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, उनको घर पर ही जो लर्निंग रिसोर्सेज है वो प्रोवाइड किए जाएंगे ताकि वो पढ़ सकें, वैसे ही स्कूल में पढ़ते थे। ये आप देख सकते हैं learning through e resources made accessible for Delhi. और इसके चीफ गेस्ट कौन थे? मनीष सिसोदिया, जो कि डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं दिल्ली के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country was the largest contributor of e waste in the release global e waste monitor 2020 report. हाल ही में ग्लोबल ई वेस्ट मॉनिटर 2020 के रिपोर्ट के अनुसार किस देश ने सबसे ज्यादा ई वेस्ट प्रोड्यूस किया है? तो सही आंसर होगा चाइना। अब ये ई वेस्ट का मतलब है क्या? ई वेस्ट का मतलब है जो भी आप फोन इस्तेमाल करते हो या फिर कोई भी ऐसी चीज जो इलेक्ट्रॉनिक है और वो खराब हो जाती है तो वो ई वेस्ट कहलाती है। तो इसमें सबसे ज्यादा जो ई वेस्ट प्रोड्यूस किया है वो किसने किया है? चाइना ने। ये आप देख सकते हैं United Nation global e waste monitor report 2020। तो इसमें टॉप किसने किया है? चाइना ने। चाइना ने सबसे ज्यादा ई वेस्ट का प्रोडक्शन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how long can Vladimir Putin remain president of Russia? कितने समय के लिए व्लादिमीर पुतिन रशिया के राष्ट्रपति बने रह सकते हैं? तो सही आंसर होगा 2036 तक व्लादिमीर पुतिन जो है वो रशिया के प्रेसिडेंट बने रह सकते हैं। अब बात रशिया की है तो रशिया की कैपिटल के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो रशिया की कैपिटल क्या है? मॉस्को। और वहां की जो करेंसी है वो है रशियन रूबल। ये है मैप में रशिया, और रशिया की जो कैपिटल है वो क्या है? मॉस्को। और ये है व्लादिमीर पुतिन रशिया के प्रेसिडेंट, और ये है वहां की currency Russian rouble. Next question है, by what name NASA created three D printed necklace to avoid infection. हाल ही में नासा ने एक थ्री डी प्रिंटेड नेकलेस बनाया है कोविड नाइनटीन से बचने के लिए। तो उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है पल्स। ये आप देख सकते हैं, ये है वो नेकलेस। और इस नेकलेस की खास बात क्या है, जब कभी भी आप अपने मुंह में या फिर चेहरे पे कभी हाथ लगाने की कोशिश करोगे तो ये तुरंत वाइब्रेट करना शुरू कर देगा और ये आपको ये बताएगा कि आपने अपने हैंड बिना वॉश किए ऐसे ही आप अपने चेहरे पे हाथ लगा रहे हो, जिससे इन्फेक्शन कम से कम फैलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been selected for the 2020 Diana award. 2020 का डायना अवार्ड किसे मिलने जा रहा है? तो सही आंसर है फ्रेया ठकराल। ये दिल्ली की 13 साल की युवा हैं और 2020 का डायना अवार्ड इन्हीं को मिलने जा रहा है। ये हैं फ्रेया ठकराल जिनको 2020 का डायना अवार्ड मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has postpone the world famous Shravani fair. तो सही आंसर है झारखंड। झारखंड की ही गवर्नमेंट ने वर्ल्ड फेमस श्रावणी फेयर जो है उसको पोस्टपोन कर दिया है। ये श्रावणी फेयर झारखंड के देवघर में मनाया जाता है और यहाँ पर जो शिव मंदिर है वहाँ पर हर साल श्रावण के महीने में लगभग 30 लाख लोग शिवलिंग पर जल चढ़ाने आते हैं और इस साल कोविड नाइन्टीन की वजह से ही इसको पोस्टपोन किया गया है वहाँ की गवर्नमेंट द्वारा। झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंत सोरेन। और वहाँ के गवर्नर कौन है? द्रौपदी मुर्मू। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे लगता है वर्ल्ड फेमस श्रावणी फेयर। ये है वहाँ के चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन और ये है वहाँ के गवर्नर द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was appointed as the policy officer in the United Nation. हाल ही में यूनाइटेड नेशन में किसको पॉलिसी ऑफिसर बनाया गया है? तो सही आंसर है बैसाली मोहंते। ये है बैसाली मोहंते जिनको पॉलिसी ऑफिसर के रूप में चुना गया है यूनाइटेड नेशन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of France PM who recently resign from the post of PM? हाल ही में फ्रांस के पीएम ने अपने पद से इस्तीफा दिया है, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है एडिरो फिलिपी। ये हैं एडिरो फिलिपी, फ्रांस के प्रधानमंत्री, जिन्होंने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दिया है। अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन के आंसर की। मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था जिसका बहुत सारे लोगों ने सही और अप्रोप्रिएट आंसर दिया, और ऐसे ही आप हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, तभी आप लोगों की जो थिंकिंग प्रोसेस है वो बढ़ेगी और इससे आपको पेपर में बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। तो मैंने आप लोगों से क्वेश्चन क्या पूछा था, government of India ban 59 Chinese app like TikTok and UC browser, what's your opinion about the decision? तो ये जो सरकार ने डिसीजन लिया है, ये सरकार ने डिसीजन बिल्कुल सही लिया है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है और इसका सही आंसर आप मेरे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Which country decided to ban Chinese app in their country like India did? और आपके ऑप्शन है बांग्लादेश, भूटान, अमेरिका और रशिया। और इसका सही आंसर आप मेरे कमेंट बॉक्स में मुझे दे सकते हैं। आई होप आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।